हेलो गाइस, तो आज यूज़ करने जा रही हूँ कांच के bangles का। तो सबसे पहले मैंने B-7000 glue लेके तीन bangles को एक साथ स्टिक कर दिया है और इसी तरह से मैंने अपना bangle set रेडी कर लिया है, जिसमें मैंने दो bangles को एक साथ स्टिक किया है और एक एक bangles ऐसे ही रहने दी हैं। मैं यहाँ पर लेवेंडर कलर के थ्रेड का यूज़ कर रही हूँ, जिसके मैंने अपने टेबल के विथ के 50 राउंड्स लिए हैं और उसके बाद इन्हें अपने bangles पर रैप करूँगी।
bangles पर थोड़ा सा Fabric glue लगाकर हम इस तरह से इसे अटैच कर देंगे थ्रेड को और रैप करना स्टार्ट करेंगे। पूरे bangles को अच्छे से रैप कर देंगे ताकि अंदर की रेड bangles ना दिखे।
मेरी एक सब्सक्राइबर ने पूछा था कि कांच के bangles को रीयूज़ नहीं कर सकते। एक्चुअली कांच के bangles जल्दी टूट जाते हैं और ड्यूरेबल भी नहीं होते हैं, इसलिए मैं प्लास्टिक और मेटल के bangles ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। लास्ट में फिर से Fabric glue लगाकर थ्रेड को अच्छे से सिक्योर कर लेंगे और एक्सेस थ्रेड को कट कर लेंगे। ऐसे क्राफ्ट्स के लिए Fabric glue बेस्ट होता है, इसलिए मैं Fabric glue का ही यूज़ करती हूँ। यहाँ पर मैंने फेविक्रिल के Fabric glue का यूज़ किया है और इसी तरह से मैंने अपने सारे bangles को रेडी कर लिया है। उसके बाद हम यूज़ करेंगे ये स्टोन वाली लेस, जिसे हम ऐसे फोर फोर पीसेस में कट कर लेंगे और लेंगे ये डार्क PURPLE stones. ये डार्क और लाइट का कॉम्बिनेशन मुझे बीटीएस आर्मी की याद दिला रहा है, तो बीटीएस आर्मी जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में आ जाइए। जो दो bangles को हमने एक साथ स्टिक किया था उस पर हम ये वाली डिज़ाइन बनाएंगे। पहले स्टोन चेन लगाएंगे और उसके बाद इन फोर स्टोन को इस तरह से स्टिक कर देंगे और ये प्यारा सा डिज़ाइन बना लेंगे। उसके बाद हम दूसरी bangles लेंगे, जिसको हमने थ्री bangles को एक साथ स्टिक किया था, उस पर हम ये लीफ वाले पर्पल स्टोन इस तरह से स्टिक करेंगे। लग रहा है ना बिल्कुल पर्पल हार्ट जैसा। इन्हें थोड़ा दूर दूर स्टिक करेंगे
और ये प्यारा सा हार्ट वाला डिज़ाइन बना लेंगे। ऐसे ही पूरे bangle पे डिज़ाइन बना लेंगे और, और दूसरी bangle में स्टोन चेन को ऐसे लेंथ वाइज स्टिक करेंगे और फिर उसके बाद पर्पल स्टोन को भी लेंथ वाइज स्टिक करेंगे। और हमारे तीनों डिफरेंट डिफरेंट bangles रेडी हो गए हैं। अब जो हमने सिंगल bangles पे थ्रेड रैप किया था उस पर ये Stone lace को पूरे लेंथ पर स्टिक कर देंगे।
ऐसे ही और अमेजिंग रीयूज bangle वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और hit the bell icon for more notifications. यहाँ पर इन bangles को मैंने थ्री डिफरेंट टाइप से रेडी किया है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, जिसे आप तीन तरीक़ों से पहन सकते हैं। तो बताइएगा कमेंट में कि ये मल्टीपर्पज़ bangles आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।